Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम whistle blower प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपको ध्यान हो तो प्रीवियस वीडियो में हमने सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को बहुत ध्यान से समझा था और सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के चैप्टर में जो लक्ष्मीकांत में जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन दिया है उसी में विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में भी दिया गया है, तो उसे हम लोग सेपरेटली डील करेंगे। अब आप अगर इस स्लाइड को बहुत ध्यान से देखेंगे तो ये मैंने बहुत पर्पसली ये वाली स्लाइड लगाई है। तो यहाँ पे देखो, ये जो लड़की है, ठीक है, या लड़का, जो भी आपको कहना है, ये जो लड़की है ये विसल बजा रही, मतलब ये सरकार के खिलाफ आवाज लगा रही है कि सरकार ने कोई करप्शन का काम किया है, सरकार कहीं गलत है, कोई इंफॉर्मेशन लीक कर रही है, तो सरकार इसे निशाना बना रही है कि हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। ये सरकार का गोल है कि इसको खत्म कर दो और ये सरकार के खिलाफ आवाज उठा रही है। तो इस पिक्चर के पिक्चर के माध्यम से मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि यूजली होता वो है कि जो सरकार के खिलाफ बोलता है, जो सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाता है, वो यूजली ख़त्म हो जाता है, चाहे वो आरटीआई एक्टिविस्ट हो या कुछ हम लोग मीडिया हाउसेस में देखें बहुत सारे जर्नलिस्ट जिसके पास बहुत सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है, उनका मर्डर हो जाता है, कुछ भी ऐसी घटनाएं हो जाती है, वो दो तीन महीने तक न्यूज़ में रहता है, दो तीन महीने बाद हम वो सारी चीज़ें भूल जाते हैं। ठीक, सो हम इस एक्ट के बारे में पढ़ते हैं, whistle blower protection act. Basically ये 2011 का एक्ट है जिसे दो हज़ार, 2014 में, ठीक है, 2014 में इसे इंप्लीमेंट किया गया है। एक बहुत लंबा प्रोसीजर था, वो आप आपकी बुक से देख लीजिएगा, वो हमारे काम का भी नहीं है, आप उसे ओमिट कर सकते हैं। हमें बेसिकली इसमें फीचर्स देखना है कि इस एक्ट के फीचर क्या हैं according to M Laxmikant. The salient feature of Whistleblower Protection Act 2014 are as follows. The acts provide for mechanism for protection of the identity of whistleblower, a term given to the people who exposes the corruption. अब whistleblower किसे बोलते हैं? A people who exposes corruption को हम बोलते हैं whistleblower, ठीक है। People who expose corruption in government or irregularities by public functionaries can now be free of any fear of victimization. ठीक है, जो भी सरकार के खिलाफ हमें इंफॉर्मेशन देगा कि इसने कोई स-, मतलब मान लो मुझे पता है कि कोई मिनिस्टर करप्शन कर रहे हैं, मेरे पास उसका प्रूफ भी है, अब मुझे वो इंफॉर्मेशन देनी है, लेकिन मुझे डर लग रहा है कि वो मंत्री है, अगर मैं उनके खिलाफ बोलूंगा तो कल को मेरे साथ में क्या होगा, मेरे परिवार वालों के साथ में क्या होगा। ठीक है, आपने नायक मूवी देखी होगी ना, नायक मूवी में ऐसा कुछ होता है कि नहीं होता है कि वो सीएम के खिलाफ वो कुछ बोलते हैं अनिल कपूर, तो सीएम के खिलाफ उन्होंने बोला तो उनके परिवार के साथ में और ये सारी चीजें क्या होती है ना, उस मूवी से थोड़ा सा लिंक करो जिसने देखी होगी। तो यहाँ पे यही है कि उस पर्सन की आइडेंटिटी रिवील नहीं होगी। मान लो मैंने कुछ मंत्री जी के खिलाफ मेरे को कुछ मिल गया कि इन्होंने एक बहुत बड़ा घपला किया है, मेरे पास प्रूफ भी है, मैं वो अपना प्रूफ जाके सीवीसी को दे सकता हूँ, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को, और सीवीसी का ये काम होगा कि मेरी आइडेंटिटी रिवील ना करे, वो लोग मेरी आइडेंटिटी रिवील नहीं करेंगे, सो that मुझे प्रोटेक्शन मिले, सो that मेरे अंदर भी कॉन्फिडेंस आए। इस एक्ट से होगा क्या, इस एक्ट से एक जनरल पब्लिक को एक कॉन्फिडेंस मिलेगा कि हमारी आइडेंटिटी रिवील नहीं की जाएगी, मैं सुरक्षित हूँ, साथ ही साथ जो सरकार गलत कर रही है उसका भी हम लाइमलाइट में लेके आ रहे हैं। ठीक। The Act also provide for a system to encourage people to disclose information about corruption or the willful misuse of power by public servant including minister. अब ये पब्लिक सर्वेंट पे भी लगता है, जो बड़े-बड़े पोस्ट पे जो अधिकारी वगैरह रहते हैं उन पे भी लगता है। इनफैक्ट ये उनके लिए भी एक डर की भावना है इस एक्ट से कि पहले उन्हें ये था ना कि अगर ये चीज़ें बाहर आ गई, ये चीज़ें अगर सामने आ गई, मतलब उन्हें ये था कि कोई भी हमारे खिलाफ कंप्लेंट करेगा तो मेरे पास में इतनी पावर है कि हम जो बोलते हैं कि बाहर मिल तुझे देख लूंगा, ये यूजुअली जो होता है ना कि बाहर मिलते हैं या वहां मिलना मैं तुझे देख लूंगा, तो मंत्री और अधिकारी लोगों को भी ये है कि अब हमारे पास में इतनी पावर, इतनी सत्ता है, कोई हमारे खिलाफ कंप्लेंट करेगा तो देख लेंगे क्या होगा। ठीक, तो उनको भी अब एक तरीके से एक डर लगने लग गया है, उनके मन में भी एक तरीके से वो रहेगा कि हमें काम अच्छे से करना है, अगर हम कहीं करप्शन कर रहे हैं तो कहीं पकड़े ना जाए। ठीक है, ये वाली चीज यहाँ तक हमें समझ में आई। As per the Act, a person can make a public interest disclosure on a corruption before a competent authority, which is at present the Central Vigilance Commission. The government by notification can appoint by any other body receiving for such complaint about the corruption. At present, हम ये सारी कंप्लेंट किसको देते हैं? हम ये सारी कंप्लेंट सीवीसी के पास में जाते हैं और गवर्नमेंट कोई और बॉडी भी बना सकती है जिसके खिलाफ हम ये कंप्लेंट्स रजिस्टर कर सकते हैं। एट प्रेजेंट ये सारी चीजें सीवीसी के थ्रू हो रही है। The Act, however, lays down punishment up to 2 years in prison and fine up to 30,000 for false information. अब ये भी तो हो सकता है कि मुझे सीवीसी को कंप्लेंट करनी हो और मुझे वो मंत्री से जानबूझ के बदला लेना हो, तो हो सकता है मेरे कुछ पर्सनल टर्म्स हो, मैं उस मंत्री को जानता हूँ, लेकिन मुझे जानबूझ के उससे बदला लेना हो, तो मुझे पता है कि मंत्री पे एक छोटा सा भी मैंने आरोप लगा दिया ना कि वो भ्रष्टाचार में इन्वॉल्व थे, तो मीडिया में आ जाएगा, फिर मीडिया से बात सब दूर फैल जाएगी, फिर भले ही वो भ्रष्टाचार में नहीं भी होंगे तो भी उनकी इमेज पे बात आ जाएगी। तो अगर ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन, अगर कोई झूठी इन्फॉर्मेशन देता है तो उसके खिलाफ फाइन भी लगेगा। और ऐसा नहीं है कि कंप्लेंट में नॉर्मली कोई भी जाके कर सकता है। नॉर्मली इन द सेंस कि फॉर एग्जांपल मैंने सीवीसी के पास गया, सीवीसी को मैंने ईमेल लिखा कि देखो इस इस मंत्री ने या इस इस आईएएस ऑफिसर ने या इस इस सेक्रेटरी ने इतना बड़ा करप्शन किया है, तो मुझे अपनी आइडेंटिटी उस सीवीसी के पास तो रिवील करनी होगी, लाइक मेरा नाम, मेरा पता, कुछ प्रूफ है तो वो प्रूफ, वो सारी चीज़ें ईमेल के द्वारा मुझे उनको भेजनी होगी। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ ये लिख के उनको भेजूं कि देखो ये मंत्री है, ये करप्शन में इन्वॉल्व है। ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन को वो लोग एंटरटेन नहीं करेंगे। मुझे अपनी आइडेंटिटी उनको बतानी होगी सीवीसी को। ये काम सीवीसी का है कि मेरी आइडेंटिटी वो बाहर नहीं आने देंगे, लेकिन मुझे उनको अपनी पूरी जानकारी बतानी होगी, नाम, नंबर, अता पता सब बताना होगा, सो that कि अगर उन्हें भी तो देखना, मैं भी तो गलत हो सकता हूँ कि अगर मैं गलत हुआ, मेरी बात एकदम झूठी साबित हुई, सो that वो मेरे खिलाफ एक्शंस ले सके। ऐसे में तो अगर नाम पता नहीं देंगे तो हर इंसान अपने अपने हिसाब से कंप्लेंट करने लग जाएगा और कितनी कंप्लेंट्स की थपाल लग जाएगी। ठीक है, That says that every disclosure shall be made in good faith and person making such disclosure shall provide a personal declaration stating that he is reasonably believed that the information disclosed by him and the allegation contained therein substantially true. अब वही एक सेल्फ डिक्लेरेशन करना होगा, जो भी एलिगेशंस वगैरह लगा, जो भी मैंने इंफॉर्मेशन दी है वो सही दी है या नहीं, ठीक। Disclosure can be made in writing or by email in accordance with in accordance with the procedure as may be prescribed and contain full particulars and be accompanied by supporting documents or other materials. वही वाली बात है, या तो आप राइटिंग में दे दो या आप मेल के थ्रू दे दो, आपके पास कुछ एविडेंस है तो एविडेंस वगैरह दे दो, जो सारी चीजें मैंने आपको बताई है। However, no action shall be taken of on a disclosure if it does not indicate the identity of a complaint or a public service or the identity of complaint or the public servant is found to be incorrect. अब वही कि कोई भी एक्शन नहीं लिया जाएगा अगर कोई वो इंसान अपनी आइडेंटिटी रिवील, मतलब आइडेंटिटी उस सीवीसी को तो बतानी पड़ेगी ना, सीवीसी आपकी आइडेंटिटी रिवील नहीं करेगा, और अगर किसी ने झूठी आइडेंटिटी दी तो भी एक्शंस नहीं लिया जाएगा उस मंत्री या उस पब्लिक सर्वेंट के खिलाफ। The act is not applicable to special protection group. अब स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप क्या होता है? ये वो ग्रुप है जिनके पास, ये वो ग्रुप है जिनकी जो मैनेज करता है प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी, ठीक है। बहुत ही स्पेशल तरह की सिक्योरिटी होती है, इनकी जवाबदारी होती है कि प्राइम मिनिस्टर वगैरह की सिक्योरिटी वगैरह मेंटेन करे, जो प्राइम मिनिस्टर के जो नियर एंड डियर वंस हैं उनकी सिक्योरिटी मेंटेन करे। ये पुराने प्राइम मिनिस्टर्स को भी होता था, लेकिन अभी आपने अगर न्यूज़ में देखा होगा तो कुछ समय पहले से चेंज कर दिया गया है, उन्हें दूसरी सिक्योरिटी होती है। अभी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप सिर्फ प्राइम मिनिस्टर और उनके नियर एंड डियर वंस के ये सिक्योरिटी होती है, तो ये एक्ट उन पे लागू नहीं होगा, whistle blower प्रोटेक्शन एक्ट, हम इनके खिलाफ कंप्लेंट नहीं कर सकते, ठीक है। I hope आपको whistle blower प्रोटेक्शन एक्ट समझ में आ गया होगा। It was a part of CVC. मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए।